हमारे साथ अभी मौजूद हैं जम्मू के छोटे से सूफी गायक। सिर्फ अभी दसवीं कक्षा में पढ़ते हैं और इतनी अच्छी गायकी है उनकी। कहते हैं कि सूफी गाना बड़ा ही मुश्किल है, लेकिन ये अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं और इनका नाम भी आपने काफ़ी बार सुना होगा, निर्मल सूफी। हमारे साथ अभी JK Media पे मौजूद हैं। अभी हम बातचीत करेंगे उनके साथ, आपको उनकी मधुर आवाज़ में कुछ सूफी सॉन्ग्स भी सुनाएंगे, जो भी उनकी मर्ज़ी होगी। फिलहाल बातचीत करते हैं, कब से शुरुआत हुई उनके इस सफ़र की। निर्मल स- निर्मल, अ, कब से एक तो अ, स- सफ़र कब से स्टार्ट हुआ, आपको कब लगा कि आप एक अच्छे अ, सूफियाना गा सकते हैं?
देखो जी, सबसे पहले तो मैं JK Media के जितने भी व्यूअर्स जो देख रहे हैं सभी को सत श्री अकाल, नमस्ते कहना चाहता हूँ और धन्यवाद करता हूँ आपका, JK Media का, जिन्होंने मेरे को बुलाया यहाँ पे। तो मैंने म्यूज़िक स्टार्ट किया था 2016 में। तब मैंने सिर्फ अ, तब मैंने स्टार्ट ही किया था तो एक शो आया वॉइस ऑफ पंजाब छोटा चैम्प सीज़न थ्री। तो तब मेरे को वो म्यूज़िक का होता स्केल्स वगैरह उसका पता था बस, और कुछ नहीं पता था। तो जो मेरे अ, भैया थे पवन जोगी जी, उन्होंने कहा कि चल यार तू मार ले एक बार ट्राई, क्या पता किस्मत खुल जाए। मैं चला गया ऑडिशन देने, तो मैं वहाँ पे सेलेक्ट हो गया। जलंधर गया मैं ऑडिशन देने, मैं सेलेक्ट हो गया। तो फिर मैं मेगा ऑडिशन के लिए मैंने इतनी प्रे की भगवान से कि मैं सेलेक्ट हो जाऊँ, सेलेक्ट हो जाऊँ, सेलेक्ट हो जाऊँ, क्योंकि अ, मेगा ऑडिशन मेरे लिए ड्रीम था। अगर वो सेलेक्ट हो जाता तो बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए था। तो जब मैं ऑडिशन देने गया तो मेरे से भी मतलब तैयार तैयार बच्चे थे पंजाब से, मतलब जो बच्चे होते हैं वो बहुत खतरनाक होते थे, लेकिन पता नहीं उस भगवान ने क्या किया, मैं सेलेक्ट हो गया। <laughs> तो मेरे को बहुत खुशी हुई। मैंने बोला चल यार एक दो भी राउंड निकलेगा तो बहुत है।
तो निर्मल, जब वहाँ पर गए, वहाँ पर जो आपने पहली परफॉर्मेंस दी वहाँ पे, कौन सी दी थी, आज आपको याद है?
हाँ।
दो लाइनें सुना सकते हो?
हाँ जी बिल्कुल, मैं अ, वहाँ पे गाया था मैंने यारी चंडीगढ़ वाली है नहीं तेरी, मैं थोड़ा सा सुनाऊंगा आपको। हो ਸਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਬਾਪੂ ਕਰਦਾ ਬਲੈਕ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਲੈ ਲਵਾਂ ਫਲੈਟ ਨਹੀਂ। ਹੋ ਮੇਰਾ ਕਿਹੜਾ ਬੁੱਢਾ ਕਰਦਾ ਬਲੈਕ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਲੈ ਲਵਾਂ ਫਲੈਟ ਨਹੀਂ। ਮੈਨੂੰ ਮੋੜਦੇ ਨੂੰ ਪਿੰਡ ਮੋੜ ਲੈਣ ਦੇ ਨੀ ਕੰਮ ਉੱਥੇ ਪਏ ਨਾ ਬੜੇ। ਓ ਯਾਰੀ ਜੰਮੂ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲੀਏ ਨੀ ਤੇਰੀ ਕਰਾਗੀ ਹੱਥ ਯਾਰ ਦੇ ਖੜੇ।
बहुत खूब, वेरी गुड। और मैं आपको बताना चाहूँगा, निर्मल जो है जम्मू के अरनिया इलाके के हैं। अरनिया काफ़ी बार आपने JK Media पर भी हमने रिपोर्टिंग की अरनिया से।
पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग काफ़ी बार आप देखते हैं कि अरनिया में होती है, हम लोग वहाँ जाके रिपोर्ट भी करते हैं। लोग जो हैं गोलियों के साए में जीते हैं। वहीं बिल्कुल इंटरनेशनल बॉर्डर पर है निर्मल का घर। निर्मल, पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग भी होती है, तुम गाना भी गाते हो, एक मतलब एक नेचुरल सी ट्यून मिल जाती होगी आपको गाने के लिए,
हाँ, सुर मिल जाता है ना गोली का।
सुर मिल जाता है।
हाँ, तो मतलब ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन गई हमारी, क्योंकि कई बार सिंगिंग क्लासेस पर भी जाना होता है, नहीं जा पाते, स्कूल्स भी बंद हो जाते हैं। ये बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो वैसे अभी तो हमें आदत हो गई है सुनने की फायरिंग वगैरह, जब फायरिंग वगैरह था हमें अब इतना भी डर नहीं लगता, पर फिर भी होता तो है, क्या पता कब कहाँ से।
निर्मल, एक तो आपने जो बताया आपका सफ़र जो सीज़न थर्ड छोटा चैंप वाला, उसके अलावा आप कहाँ कहाँ और भी कहाँ कहाँ परफॉर्म कर चुके हो?
अभी मैंने लास्ट ईयर नेशनल लेवल पे परफॉर्म किया, द वॉइस इंडिया किड्स, जो कि एन टीवी पे आता था। मैंने यही सोचा कि सिंगिंग में ही करियर बनाना है और Jammu Kashmir का नाम रोशन करना है। कि मेरे टीचर ने एक बार बोला था कि क्या यार तू जम्मू से मतलब कर रहा है, कोई जम्मू का सिंगर बोल है कोई, है कोई मशहूर इतना? मैंने बोला सर मैं फर्स्ट बनूंगा।
ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे जम्मू में ना, जिस तरह से एक तो बड़ा अच्छा लगा, इन्होंने बड़े फ्रैंकली ये कहा कि इनके टीचर थे, उन्होंने ये बोला कि भाई जम्मू से तो कोई सिंगर ही नहीं बना, तू कहाँ से बनेगा सिंगर। लेकिन इस तरह से बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा, अब निर्मल ये बताओ कि आप सीखते भी हो किसी से, अपना जो भी गाते हैं, कुछ सीख भी रहे हो कहीं पे?
जी, मैं तालाब तिल्लो जाता हूँ सीखने। मेरे गुरुजी उस्ताद कृष्ण कुमार जोनी जी, उनसे मैं सीख रहा हूँ। तो अभी तो यही है कि कड़ी मेहनत करनी है। और मैं JK Media पे अगर मतलब कि लोग जो देख रहे हैं, मैं उनको कहना चाहता हूँ कि अगर आपके भी बच्चे हैं, मतलब जो टैलेंटेड जम्मू के जो भी बच्चे हैं, मैं चाहता हूँ कि वो सभी बाहर निकले, क्योंकि मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि जब कोई जम्मू का सिंगर हम टीवी में देखते हैं, या सिंगर या डांसर कुछ भी टीवी में देखते हैं कि यार ये जम्मू से लड़का है, जम्मू से लड़का है। क्योंकि देखिए अब बाहर के स्टेट्स के बच्चे बहुत होते हैं, तो मेरे ख्याल से जम्मू में ना इस चीज़ को वैल्यू नहीं करते हैं, शायद टैलेंट की वैल्यू इतनी ज़्यादा नहीं।
वो मैं बताऊंगा क्यों नहीं करते हैं।
हाँ, वैल्यू नहीं करते हैं। तो मैं हाथ जोड़ के विनती करूंगा, प्लीज़ टैलेंट की बाहर इतनी कदर है तो जम्मू में भी कीजिए।
बिल्कुल। अब निर्मल ने एक बड़ा अच्छा सवाल किया, वैसे तो मैं सवाल करता हूँ, अब निर्मल ने सवाल किया तो चलो मैं निर्मल को जवाब देता हूँ। निर्मल ने कहा कि जम्मू में टैलेंट की कदर नहीं करते। तो निर्मल, सच बात बताऊं तो जम्मू में और कश्मीर में टैलेंट की बिल्कुल कदर नहीं करते हैं। हमारे जम्मू के इतने अच्छे अच्छे सिंगर्स हैं, लेकिन यहाँ पर कोई भी परफॉर्मेंस होती है बुलाते हैं पंजाब से, पंजाब से सिंगर्स आएंगे यहाँ पर, वो यहाँ आके परफॉर्म करेंगे। क्यों जम्मू के सिंगर बैसाखी में परफॉर्म नहीं कर सकते? क्यों जम्मू के सिंगर जम्मू फेस्टिवल होता है यहाँ पे परफॉर्म नहीं कर सकते? यहाँ पर बुलाए जाते हैं सिंगर बाहर से। पता नहीं Jammu Kashmir गवर्नमेंट को अपने सिंगर्स पे विश्वास ही नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई भी टूरिज्म डिपार्टमेंट या आर्ट एंड कल्चर के लोग कोई भी प्रोग्राम करवाते हैं तो निर्मल निर्मल जो हैं ये अरनिया के हैं। आप निर्मल को भी बात कर सकते हैं। आप लाखों रुपया देते हैं पंजाब के सिंगर से। मुझे लगता है कि अगर निर्मल को Jammu Kashmir का कोई स्टेज मिलेगा तो निर्मल बिना पैसे के ही ये परफॉर्मेंस कर देगा, क्योंकि हमारे Jammu Kashmir में इतना टैलेंट है, लेकिन फिर वही बात आती है कि हमारी सरकार को पत्थरबाजों से तो फिक्र ही नहीं मिलती।
एग्जैक्टली।
पत्थरबाजी कौन कर रहा है, उनको जाके कंपनसेट करेंगे। जो लोग Jammu Kashmir का नाम रोशन कर रहे हैं, चाहे जम्मू से हों चाहे कश्मीर से हों, उनके लिए वक्त नहीं है।
कर की नहीं सकदे हाय, तेरे बिन मर तां सकदे आं, तेरे बिन जी नहीं सकदे, तेरे बिन मर तां सकदे आं, आ, तेरे बिन जी नहीं सकदे।
बहुत बहुत शुक्रिया और बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलके। आप जैसे बच्चे अगर इतने अच्छे टैलेंटेड होंगे तो हमारे Jammu Kashmir का नाम जो है काफ़ी दूर तक जा सकता है और पूरे हिंदुस्तान में Jammu Kashmir का नाम रोशन होगा। बहुत बहुत
मेरा मेरा सर एम ही यही है कि जम्मू का नाम जरूर रोशन करूंगा और मैं वादा करता हूं आज जो भी लोग देख रहे हैं सबसे कि मैं एक ना एक दिन Jammu Kashmir का नाम मुंबई से भी ऊपर लेके जाऊंगा।
वेरी गुड, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके और इसी तरह से आगे बढ़ते जाओ। हमारे साथ थे निर्मल जो कि अरनिया के रहने वाले हैं। अरनिया इंटरनेशनल बॉर्डर, काफ़ी बार आपने वहाँ पर गोलियों की आवाज़ें तो सुनी होंगी, लेकिन अरनिया में एक खूबसूरत आवाज़ भी रहती है जिसका नाम है निर्मल सूफी। आप लोग देख रहे थे JK Media, आशीष कोहली, कैमरामैन अशोक चलोत्रा जी के साथ JK Media के लिए।